नमस्कार जी एन भारत देख रहे हैं आप हम इस वक्त हम मौझूद है राची जिदाले में जहाँ पर जो है जारखन अधिति सिक्षक संग के लोग यहाँ पर मौझूद है और इनकी कुछ समस्या है यह समस्या बताने के लिए हमारे साथ मौझूद है पहले सबसे पहले आप अरविंद परसाद अधियक्ष जहारखन अधिति सिक्षक संग जी अरविंद जी क्या समस्या हो रही है अब लोग हम लोगों की नियुक्ति राज सरकार के निर्देशन से वर्स 2015-16 के पस्चात हुई है कई संकल्पों के कई नोटिफिकेशन के माधियम से और हम लोगों को 17 महिना से मांदे का भुकतान नहीं किया गया है हम लोग हर बार आये यहां धरना भी दिये बहुत सारी चीजे किये लेकिन अभी तक हम लोगों को बेतन का भुकतान नहीं किया गया है इस्थिती ऐसी हो गई है जीवन मरन की स्थिती हो गई है अब बतलाए कि एक दिन या फ कि तक हम लोग कर समच्छय का समधान ने किया है मांदे नहीं मिला बिलकुल है और क्या वजह कि मांदे नहीं मिलता है यहां पर कहा जाता है कि राजे सरकार स्वाइब कार रूपमें स हमयोजन की बात हो रही थी और उसमें समायोजन का हेडिंग तो दिया गया लेकिन हमारा जो संकर्प राज सरकार के द्वारा जो HRD के द्वारा बनाया गया उसमें समायोजन के जगा निसकासन का यह लोग पारित करा दिया है अब इस सिती ऐसी हो गई है कि विसुविद्याले के द्वारा कई कॉलेजों में कारे लेने से रोका जा रहा है, दूसरा चीज है कि कई ऐसे विभाग हैं, जो कि पूरा गेश्ट फेकल्टी पर आसरी थे, और आज आप जा करके पता कर लिजे कि कहीं भी कक्छा हैं नहीं हो रही, सभी कक्छा हैं बंद हैं, ठप हैं, लेकिन उच यम तकनी की सिख्छा पैसा मांग रहे हैं, लेकिन अभी तक पैसा नहीं मिला है, लेकिन आप हमारे गार्जीयन हैं, तो आपको सोचना होगा कि कब तक हम लोग ऐसे ही जीएंगे? 17 मैने से मांदे का भुकतान नहीं हुआ है. देखे, एक बड़ी समंसया है कि 17 मेने से इनका मानदे का भुगतान नहीं हुआ है जिस तरह से अपनी समंसयाओं को इन्होंने हमारे समक्च पेस किया अर बताया है कि किस तरह की समंसया है अभी दिपावली का ये जो तोहार आने वाला है तो दिपावली भी जो है इनका कैसा बीटेगा ये भी एक बड़ी समस्या है तो इन्होंने अपनी बातों को रखा है और जिस तरह से समस्या बताया है कि 17 मेने से इनका मांदे नहीं मिला है तो इस समस्या है तो इस समस्या पर कहीं न कहीं राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्स्ट्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले